Hi friend, I D sir classes में आपको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम लोग रासायनिक समीकरण पढ़ रहे थे। इसके पहले हमने इसके तीन वीडियो अपलोड कर दिया है, ये चौथा वीडियो है और ये लास्ट वीडियो है, इसमें पूरा आपका रासायनिक समीकरण खत्म हो जाएगा। तो देखिए, इसमें दिया है कि समीकरण पर ध्यान दे, इस अभिक्रिया में जल के आवश्यक कण होंगे, तो जल के आवश्यक कण कितने होंगे। बस इसको क्या करना है, आपको सिर्फ समीकरण को बराबर कर लेना है। क्या करना है, समीकरण को बराबर कर लेना है। तो देखिए, यहाँ पर अगर देखा जाए हाइड्रोजन कितना है, तीन है, यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, दो है, ठीक है। यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, दो, यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, तीन। तो पहले क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो फास्फोरस है चार है, यहाँ भी फास्फोरस देखिए कितना है, एक ही है, ये भी क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो पहले चलिए फास्फोरस को ही बराबर करते हैं। तो फास्फोरस को बराबर करने के लिए इसमें चार का गुणा करेंगे। क्या करेंगे, चार का गुणा करेंगे। जैसे ही चार का गुणा करेंगे तो फास्फोरस तो चार हो जाएगा, लेकिन ऑक्सी अब ये हाइड्रोजन कितना हो जाएगा, चार तिया बारह, हाइड्रोजन कितना हो गया भाई, चार का तीन में गुणा करेंगे बारह। और इधर कितना है हाइड्रोजन आपका कितना है, दो है, तो अगर हम छः का गुणा करेंगे तो छः दूनी कितना हो जाएगा, बारह। अब देखिए फास्फोरस ऑक्सीजन बराबर हो गया। अब आप सॉरी फास्फोरस और हाइड्रोजन बराबर हो गए तो ऑक्सीजन चेक करेंगे। तो इधर देखिए छः, इधर छः ऑक्सीजन हो गया, इधर दस है तो सोलह ऑक्सीजन हो गया। अब इधर देखिए चार चौक सोलह, चार चौक सोलह, सोलह ऑक्सीजन यानी बैलेंस है। तो जो हाइड्रो ये जल के अणु कितने अणु हैं यहाँ पर देखिए कितना बना, छः, तो कितने अणु हो जाएंगे, छः हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। बस आपको सीधे सीधे इस समीकरण को बैलेंस करना था। अगला क्वेश्चन है, दी गई अभिक्रिया एक उदाहरण है। तो आपको बताए थे जहाँ पर दो यौगिक बनेंगे और आयनिक यौगिक होंगे, ठीक है, वहाँ पर हमेशा क्या होता है, दोहरा विस्थापन अभिक्रिया होता है या अवक्षेपण अभिक्रिया। इसमें बेरियम सल्फेट बनता है जो अवक्षेप बनाता है। क्या बनाता है, अवक्षेप, ठीक है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसका डी वाला सही हो जाएगा। यदि आप पहले पार्ट से इसका देखते आ रहे होंगे तो ये क्वेश्चन कई बार आ गया है, इसको हम वहाँ पर तोड़ के भी बताएं। इसमें क्या होगा, डबल डिस्प्लेसमेंट होता है, यानी दोहरा विस्थापन अभिक्रिया होता है। अगला क्वेश्चन है कि इस यौगिक को कभी-कभी भोजन के जल्दी पकाने के लिए उसमें डाला जाता है। यह एक हल्का असंक्षारक क्षार है। नीचे दिए गए अब अभिक्रिया इसके निर्माण की क्रिया दर्शाती है। इस यौगिक का नाम क्या है? चलिए बताइए इस यौगिक का नाम क्या होगा। तो चलिए बताइए क्या होगा। देखिए अब कह रहा है N A C L H two C O two N H three. अब जिसको रिएक्शन याद होगा ये क्या बनाता है, सोडियम बाइकार्बोनेट बनाता है, N H C O three, और क्या बनाता है इसी के साथ N H four C L बनाता है, N H four C L यानी अमोनियम क्लोराइड। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सोडियम बाइकार्बोनेट।
इसमें दिया है इस यौगिक को कभी कभी भोजन को जल्दी पकाने के लिए उसमें डाला जाता है, तो सोडियम बाइकार्बोनेट मिलाया जाता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, बेकिंग सोडा, यानी खाने वाला सोडा, ठीक है। अब देखिए अगर आपको कुछ नहीं पता है, ठीक है, तो यहाँ है कि भोजन में मिलाया जाता है, तो भोजन में अमोनियम कार्बोनेट तो मिलाएंगे नहीं, अमोनियम क्लोराइड भी नहीं मिलाएंगे, ठीक है। सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट को क्या बोलते हैं, धावन सोडा। अब खाने में धोने वाला सोडा तो मिलाया नहीं जाता, खाने में हमेशा क्या मिलाया जाता है, खाने वाला सोडा। तो सोडियम बाइकार्बोनेट भी पढ़ा जाता है इसको, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी पढ़ा जाता है, दोनों एक ही है। तो कौन सा होता है इसका, बी वाला सही हो जाएगा। देखिए सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट दोनों सही होता है। कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस तरह का क्वेश्चन आप पढ़ चुके हैं, ठीक है। कह रहा है निम्नलिखित पर, इसमें बताना है कि कौन सा सत्य है कौन सा असत्य है। निम्नलिखित प्रतिवर्ती अभिक्रिया का एक उदाहरण है, ठीक है। तो देखिए कह रहा है एन एन टू और एच टू मिलकर क्या बना रहा है, एन एच थ्री बना रहा है। तो देखिए जहाँ पर भी इस प्रकार का ऐसे लगा रहे, एक ऐसे रहे और ऐसा, इसका मतलब ये होता है जो अभिक्रिया हो कैसा है, प्रतिवर्ती अभिक्रिया है। तो ये वाला बात क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। अब देखिए इसमें क्या रहा है, कैल्शियम कार्बोनेट है, सूर्य के प्रकाश में क्या बनाएगा, जब सूर्य का प्रकाश होगा तो इसमें ये क्या बनाएगा, एक कैल्शियम ऑक्साइड बनाएगा और सी ओ टू बनाएगा। तो ये भी बात बिल्कुल सही है, ठीक है। क्या होगा, बिल्कुल सही है, यानी ए और बी दोनों सही है, ठीक है, ए और बी दोनों सही है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा कि ए और बी दोनों क्या है, सही है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखो इसको कैल्शियम कार्बोनेट पढ़ा जाता है, इसको कैल्शियम ऑक्साइड पढ़ा जाता है, ठीक है। इसी को क्या बोला जाता है, बिना बुझा चूना, इसको चाक और संगमरमर बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है कि दी गई रासायनिक अपक्रिया को पूर्ण करिए। आपको करना है दी गई रासायनिक अपक्रिया को क्या करना है, पूर्ण करना है। तो देखिए क्या बनेगा इसमें, ठीक है। तो देखिए जितना इधर आपका अभिकारक है उतना ही क्या होना चाहिए, उत्पाद होना चाहिए, जितना अभिकारक है उतना उत्पाद होना चाहिए, ठीक है। तो अब देखिए पहली बात इसमें क्या बनेगा, तो देखिए अगर इसकी पहले ऑप्शन लेते हैं तो इसमें सी ओ टू है, थ्री एच टू है। तो इधर देखिए इसमें जो आपका कार्बन है यहाँ कितना है, अकेला है, इसमें कार्बन कितना क्या है, अकेला। यहाँ पर देखिए कार्बन कितना एक है, यहाँ पर दो, इसमें देखिए कार्बन दो है और यहाँ पर आप इस ऑप्शन में कार्बन कितना एक है, तो पहली बात एक न, ये भी नहीं होगा। यहाँ पर कार्बन देखिए कितना अकेला, ये भी नहीं होगा। यहाँ पर कार्बन अकेला, ये भी नहीं होगा। भाई जब यहाँ पर दो कार्बन हैं तो जो भी अभिकारक होगा वो कार्बन की संख्या कितनी होगी, दो होगी। तो सब में एक ही कार्बन दिया है तो यानी तीन ऑप्शन कट गए, तो एक ही बचा वहीं सही हो जाए। अब चेक कर लेते हैं क्यों सही होगा, कि ये बराबर है कि नहीं है। देखिए अब इसमें क्या है, कार्बन कितना है, दो, तो इधर भी देखिए कार्बन दो हो जा रहा है। अब इसमें देखिए ऑक्सीजन तीन दूनी छः और ये कितना है सात, कितना है सात, देखिए दो दूनी चार और तीन सात, ऑक्सीजन भी कितना है सात है। कार्बन ऑक्सीजन चेक कर लिया, हाइड्रोजन चेक करना कर लीजिए, तीन दो पाँच एक छः है और तीन दूनी छः, ये भी हाइड्रोजन भी बैलेंस है। बस आपको बैलेंस करने आएगा तो ये क्वेश्चन कर लेंगे, ठीक है। कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है कि उत्प्रेरक कोई पदार्थ हैं जो, उत्प्रेरक कोई पदार्थ हैं जो, ठीक है। देखिए उत्प्रेरक क्या होते हैं, वो किसी भी रासायनिक अपक्रिया में भाग नहीं लेते, किसी भी रासायनिक अपक्रिया में भाग नहीं लेते हैं। ये क्या करते हैं, उस रासायनिक अपक्रिया की गति को क्या कर देते हैं, तीव्र कर देते हैं। तो अपक्रियाओं को तीव्र कर देते हैं, जो भी रिएक्शन होता है उसकी स्पीड को क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, यानी तीव्र कर देते हैं। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि इस तरह का आपको क्वेश्चन हम कई बार पढ़ा दिए हैं, ठीक है। इसमें देखिए क्या है, जो लोहा है कॉपर से अधिक अपक्रियाशील होता है, तो ये क्या करेगा, कॉपर सल्फेट से कॉपर को विस्थापित कर देगा, उसके जगह खुद आ जाएगा। तो इस प्रकार की अपक्रिया को विस्थापन अपक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? विस्थापन अपक्रिया, जिसको हम लोग प्रतिस्थापन अपक्रिया भी कह सकते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? देखिए डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बोला जाता है। अगर आपका हिंदी में नहीं कन्फ्यूजन हो रहा है तो इंग्लिश वर्जन जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? डी वाला सही हो जाएगा। देखिए संयोजन वियोजन का अलग से एक वीडियो बना दिए हैं और विस्थापन और द्विविस्थापन का अलग से एक वीडियो बना दिए हैं, तो प्ले लिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा, यहाँ से अलग अलग देख लेंगे तो वहाँ पर उसी टाइप का क्वेश्चन दिया गया है, आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि कैल्शियम ऑक्साइड और एच टू मिलके क्या बना रहा है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना रहा है। तो इसको कौन सा अभिक्रिया बोलते हैं, संयोजन अभिक्रिया बोलते हैं। ये पहले ही क्वेश्चन था इसका, ठीक है। बताएं इसको बिना बुझा चूना बोला जाता है, इसको बुझा हुआ चूना, इसको स्लेक्ड लाइम बोला जाता है, इसको क्विक लाइम बोला जाता है। तो जब अभिकारक दो या दो से अधिक होते हैं, हमारा उत्पाद क्या होता है, अकेला सिंगल होता है, तो उसको क्या बोलते हैं, संयोजन अभिक्रिया बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन में दो ऑप्शन यहाँ दिया है, दो ऑप्शन नेक्स्ट स्लाइड में है, कोई बात नहीं है। आइए पहले इस क्वेश्चन को हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है। अब कह रहा है कि नीचे दिया गया अब उदाहरण अप्रत्यावर्ती अभिक्रिया का है। प्रत्यावर्ती नहीं, जब इस तरह का साइन लग गया तो क्या होगा, प्रत्यावर्ती हो जाएगा, अप्रत्यावर्ती नहीं होगा। तो पहली बात ये क्या होगा, प्रत्यावर्ती होगा, चाहे ऐसे ऐसे साइन बना रहे चाहे ऐसे बना रहे, ठीक है। इसका मतलब ये प्रतिवर्ती होगा, यहाँ पर अप्रतिवर्ती लिख दिया है तो ऑप्शन एक क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब इसमें कह रहा है दोहरी विस्थापन अभिक्रिया, भाई इसमें दोहरी विस्थापन अभिक्रिया नहीं, इसमें क्या हो रहा है, संयोजन हो रहा है, तो संयोजन अभिक्रिया कह सकते हैं, दोहरी विस्थापन नहीं होगा। दोहरा विस्थापन होने के लिए यहाँ पर यौगिक होना चाहिए, यहाँ पर यौगिक होना चाहिए और आयनिक यौगिक होना चाहिए, जिसमें आयनों का आदान प्रदान हो, यानी ये भी, ये दोनों गलत हो जाएंगे, ये भी गलत है, ठीक है। तो देखिए ये दोनों तो ऑप्शन होंगे ही नहीं, ठीक है, यानी जिसमें लिखा होगा कि दोनों असत्य हैं, तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, इसका सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, इसका सी वाला सही हो जाएगा, यानी दोनों क्या हैं, असत्य हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसका सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अभिक्रिया उत्क्रमणीय अभिक्रिया का एक उदाहरण है, ठीक है। इसमें भी बताना है कि कौन सा सत्य है कौन सा असत्य है। तो चाहे उत्क्रमणीय कहे चाहे प्रतिवर्ती कहे, एक ही बात होता है। इस तरह चिन्ह लगा है तो वो परिवर्त, ये आपका प्रतिवर्ती होगा या उत्क्रमणीय होगा, यानी पहला वाला सही है, ठीक है। अभी पढ़ें जब हीट दिया जाता है यानी सनलाइट या हीट दिया जाता है तो कैल्शियम ऑक्साइड और सी ओ टू में बदलता है। कौन? कैल, कैल्शियम कार्बोनेट, ये भी सही, यानी दोनों सत्य हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। कौन सा सही हो जाएगा इसका? सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य और असत्य है? अप्रतिवर्ती अभिक्रिया का उदाहरण है, ठीक है। इसमें कह रहा है कि अप्रतिवर्ती अभिक्रिया का उदाहरण है, ठीक है। तो अब बताइए क्या ये अप्रतिवर्ती अभिक्रिया का उदाहरण है? नहीं, ठीक है, प्रतिवर्ती अभिक्रिया का उदाहरण नहीं है। एक ऐसा है, ये प्रतिवर्ती होता है। अभी पढ़े हैं कि नाइट्रोजन हाइड्रोजन से अभिक्रिया करता है तो एन एच थ्री बनाता है, तो एन एच थ्री को भी अगर रीचेंज करेंगे तो ये बन जाता है। इसके पहले वाले क्वेश्चन में देखे थे, ठीक है, कि नाइट्रोजन हाइड्रोजन मिला रहेगा तो अमोनिया बन जाता है, अमोनिया से इसको ऐसे भी बना सकते हैं। तो ये पहली बात आपको ध्यान रखना है, प्रतिवर्ती होता है कि ना कि अप्रतिवर्ती। तो पहला क्या दिया है? गलत दिया है। पहला क्या दे दिया है? गलत दे दिया है। कह रहा है संयोजन अभिक्रिया का उदाहरण है, तो सीधी सी बात है अभिकारक दो या दो से अधिक हैं और उत्पादक क्या सिंगल है, तो क्या होगा? ये संयोजक अभिक्रिया हो जाएगा, यानी बी वाला सही हो जाएगा। पहला गलत है और बी वाला क्या है? सही है। तो देखिए कौन सा ऑप्शन है इसमें। कह रहा है केवल ये सत्य है, ये तो असत्य था ना, ए और बी नहीं होंगे, दोनों असत्य सत्य नहीं होंगे। इसमें क्या था? केवल बी क्या है? सत्य है, केवल बी क्या है? सत्य ही वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि आपका दिया है P B C O C L two P P B C L two copper बन रहा है। अब आपको देख ही लग रहा है कि पी बी क्या कर रहा है, कॉपर को विस्थापित कर दे रहा है, तो यहाँ पर विस्थापन हो जाएगा, ठीक है भाई। संयोजन तो होगा नहीं, संयोजन में जो आपको उत्पाद होता है एक सिंगल होता है, अपघटन होगा नहीं, ठीक है, तो इसमें दोबारा विस्थापन होगा नहीं, कौन सा होगा? विस्थापन हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा इसका? ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अधिक सांद्रित H two S O four के साथ चार सौ तिरालीस केल्विन पर इथेनॉल गर्म करने पर इथेनॉल के निर्जलीकरण में प्राप्त होता है, तो क्या प्राप्त होता है? चलिए बताइए क्या प्राप्त होता है? इथीन प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? इथीन प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? इथीन, ठीक है, क्या प्राप्त होता है? इथीन। तो देखिए कह रहा है कि इथेनॉल गर्म करने पर, इथेनॉल क्या होता है? C H three C two H five O H, C two H five O H होता है, लेकिन इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं C H three C H two और ओ एच, ओ एच। जब इसको गर्म किया जाता है H two S O four की उपस्थिति में तो ये हमारा क्या बनाता है? C H two सी एच टू फिर सी एच टू, ठीक है, डबल बॉन्ड यहाँ होगा और क्या होगा, प्लस के एच टू ओ बनाएगा। तो इसी को क्या बोला है, एथीन बोला जाता है। क्या बोला जाता है, एथीन। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, डी वाला सही हो जाएगा। अब मान लीजिए यहीं आपको पता ही नहीं कि कौन सा होगा, रिएक्शन नहीं याद हो तब कैसे करेंगे, उसको भी हम आपको समझा दे रहे हैं। तो देखिए कह रहा है इथेनॉल गर्म करने पर, इथेनॉल गर्म पर करने पर तो इथेनॉल क्या होगा, तो मेथ यथ, तो सीधी सी बात है कार्बन कितना होगा, दो होगा। इथेनॉल है तो C two H five O H ऐसे लिख लीजिए। तो जो अब जो निर्जलीकरण हो रहा है यानी उसमें जल नहीं हो रहा है, उसमें मतलब क्या हो रहा है, उसमें जल निर्जलीकरण हो रहा है, यानी उसमें से जो जल है वो अलग हो जा रहा है, ठीक है। तो अब देखिए अगर इसमें अब जो हमारा उत्पाद बन रहा है एच के रूप में बन रहा है, ठीक है, यानी जो यहाँ पर ओ एच के रूप में इधर बाहर निकल रहा है, तो कार्बन तो उतना ही है, दो कार्बन है, तो इधर भी जो भी उत्पाद बनेगा वो दो कार्बन वाला ही बनेगा। तो दो कार्बन का नाम एच से शुरू होता है, तो पहली बार मीथेन मीथेन नहीं होगा क्योंकि मीथेन में एक ही कार्बन होता है, तो मीथेन मीथेन नहीं होगा, या तो इथेन होगा या तो इथीन होगा, ठीक है। अब जब इसको देखिए, अब इसको जब ओ एच टू ओ जब इधर निकालेंगे, क्या निकालेंगे, एच टू ओ निकालेंगे, तो देखिए कितना, देखिए C two H five O H हो रहा है, तो जब एच टू ओ बचे इधर निकलेगा तो देखिए एक हाइड्रोजन ये है, एक ऑक्सीजन ये है। अब यहाँ से एक हाइड्रोजन और लेंगे तब ना एच टू बनेगा, तो इधर जब चला जाएगा तो देखिए हाइड्रोजन इधर कितना बचे, सी टू एच फाइव था तो सी टू एच फोर हो जाएगा। अब देखिए आपको समझा दे रहे हैं, जैसे एक सी टू है, एच फाइव है, ओ एच है, तो जब ये जल इधर निकालेगा तो देखिए दो हाइड्रोजन है, तो एक हाइड्रोजन यहाँ से लेगा, एक हाइड्रोजन इधर और ऑक्सीजन एच टू बनाएगा, तो इधर बचेगा कितना, सी टू एच फोर बनेगा, ठीक है, कितना बनेगा, एच फोर। तो देखिए दो का चार हो रहा है, यानी जस्ट डबल होगा। जस्ट डबल किस में होता है, एल्कीन में होता है। किस में होता है, एल्कीन में होता है, यानी एथ बनेगा, ठीक है, अगर एथ बनेगा तो क्या बनेगा, एथीन बनेगा, न कि एथीन बनेगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। अब जैसे बताएं इस तरह से करेंगे तो आपका बिल्कुल सही होगा, कोई गलत नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अति उष्माक्षेपी है, ठीक है, उष्माक्षेपी मतलब जिसमें से उष्मा निकलता है, ठीक है। तो देखिए जल में सल्फ्यूरिक अम्ल घोलना, जब जल में, ठीक है, सल्फ्यूरिक अम्ल को ही तेजाब बोला जाता है, H two S O four को। जब पानी में तेजाब डालेंगे तो क्या होता है, उसमें बहुत मात्रा में उष्मा निकलती है, ठीक है, उसमें बहुत मात्रा में उष्मा निकलती है तो उसको क्या बोलते हैं, उष्माक्षेपी बोलते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हुआ इसका, सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि M N O two four H C L, M N C L two H two C L two की अभिक्रिया क्या है। अच्छा पहली बात देखिए, इसमें संयोजन होगा नहीं होगा। अब बताइए क्या इसमें भी दोहरा विस्थापन होगा? भाई दोहरा विस्थापन के लिए इधर दो यौगिक होना चाहिए, इधर भी दो ही यौगिक होना चाहिए, तो दोहरा विस्थापन भी नहीं होगा।
अब क्या इसमें विस्थापन, विस्थापन में क्या एक तत्व होना चाहिए और एक क्या होना चाहिए, यौगिक। तत्व यौगिक से क्या करता है, तत्व को विस्थापित कर देता है, तो इसमें विस्थापन भी नहीं होगा। और जब तीन ऑप्शन नहीं तो एक ही बच रहा है, रेडॉक्स होगा। कौन सा होगा, रेडॉक्स होगा। रेडॉक्स में क्या होता है, ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों होता है। अब यही क्वेश्चन हम ऑक्सीकरण और अपचयन में आपको एकदम क्लियर समझाए हैं किस कैसे ही होगा। तो अगर ये आपका ऑक्सीकरण अपचयन वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो जो इसी वीडियो की लिंक दे दे रहे हैं वहाँ पर ऑक्सीकरण अपचयन, आपका ऑक्सीकरण अपचयन हो गया, विस्थापन द्विविस्थापन हो गया, संयोजन वियोजन हो गया, ये सब एक आपको प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा। इस वीडियो के नीचे लिंक दे दिया वहाँ भी हो जाएगा, तो वहाँ पे देखेंगे तो इसको बताएं रेडॉक्स अभिक्रिया कैसे होगा। फिर यार आपको तीन ऑप्शन हटा दिए तो इसका कौन सा होगा, डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण किसी ढांचागत रासायनिक समीकरण को निरूपित करता है। अच्छा, ढांचागत मतलब समझ रहे हैं कि कौन सा बैलेंस नहीं है, यानी संतुलित समीकरण नहीं है। संतुलित समी-, ढांचा मतलब संतुलित नहीं है, तो संतुलित समीकरण नहीं है यानी कंकाल समीकरण कहेगा या ढांचागत रासायनिक समीकरण को निरूपित करता है। देखिए कौन सा बैलेंस नहीं है, चलिए कमेंट करके बताइए। तो देखिए पहला ऑप्शन इसमें बताना संतुलित नहीं है, संतुलित है नहीं, ठीक, संतुलित नहीं है। तो एम जी ओ टू, तो इधर एम जी देखिए एम जी है, इधर ओ टू है, इधर ऑक्सीजन एक है। अब यही बैलेंस नहीं है तो यही वाला सही हो जाएगा। बाकी अब सब में देखेंगे इधर Z N Z N S O four S O four, इधर H two H two balance है, इधर मैग्नीशियम दो, इधर मैग्नीशियम दो है, ऑक्सीजन दो है, ऑक्सीजन दो है। इधर देखिए कार्बन एक है, कार्बन एक है, हाइड्रोजन दो है, और इधर देखिए हाइड्रोजन चार है, हाइड्रोजन चार है तो दो एक ए है, तीन एक चार ए है, ऑक्सीजन अकेला तो इधर भी ऑक्सीजन है, ये तीनों बैलेंस है, एक बैलेंस नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि संगमरमर चिप्स पर तनु हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्या क्रिया होती है। तो क्या क्रिया होती है, जब कैल्शियम कार्बोनेट पर एच सी एल डाला जाता है तो क्या बनाता है, सी ए सी एल टू बनाता है और एच टू बनाता है और सी ओ टू बनाता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। अच्छा देखिए कुछ चीज़ें होती है आपको ध्यान रखना, जैसे सी ओ थ्री कुछ नहीं बनता, ये हमेशा क्या होता है सी ओ टू, तो सी ओ टू थ्री कोई उत्पाद नहीं बनता है। अब जैसे इसमें देख लीजिए आपका पहले सी एल है तो सी एल अगर अकेला लिखा जाता है, जैसे एच हो गया तो एच टू लिखा जाता है, ओ रहे तो ओ टू लिखा जाता है, इसे सी एल टू लिखा जाता है, तो ये दो के ही टर्म में लिखा जाता है। या एच सी एल ऐसे लिखा जाएगा क्योंकि इसके पहले दो है, लेकिन अकेले कहीं सी एल रहेगा तो सी एल टू रहेगा। तो दो ऑप्शन तो ऐसे आपको दिख रहे हैं, ये गलत है, ठीक है। तो अब बाकी बचा देखिए इसमें, ठीक है, इसमें आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है, कि क्यों नहीं होगा। तो पहली बात ये तो आपको सीधे सीधे ध्यान रखना है कि ये नहीं होगा। अब ये क्यों नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि देखिए H two C O three भी कोई उत्पाद नहीं होता, इस तरह से कोई प्रोडक्ट आपका नहीं बनता, ठीक है। तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, ये वाला सही हो जाएगा।
देखिए जो उत्पाद बनेगा वो भी सार्थक होना चाहिए। कॉपर ऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड अभिक्रिया में अपचयन अभिकारक है, किसका अपचयन होता है? देखिए ऑक्सीकरण अपचयन आ गया, ठीक है, तो उसमें आपको हम बताएं ऑक्सीकरण अपचयन वाला वीडियो जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो जैसे क्या है कि आपका कॉपर ऑक्साइड है, क्या है? कॉपर ऑक्साइड है और क्या है? सीओ है, ठीक है। अब इसमें क्या है, जब ऑक्सीजन क्या होगा, जुड़ेगा, तो जैसे ऑक्सीजन देखिए इसमें क्या हो रहा है, सीओ में ऑक्सीजन जुड़ेगा तो क्या बना लेगा, ये सी ओ टू बना लेगा, इधर क्या हो जाएगा, कॉपर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कॉपर हो जाएगा। तो अब इसमें कह रहा है कि अपचयन अभिकारक है, तो इसमें किसका अपचयन हो रहा है, तो किसका हो रहा है, कॉपर ऑक्साइड का हो रहा है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, बी वाला। भाई देखिए सी ओ में ओ जुड़ रहा है, यहाँ से ओ क्या हो रहा है, जुड़ रहा है, तो इसका तो ऑक्सीजन जहाँ पे जुड़ता है, ठीक है, जहाँ पे ऑक्सीजन जुड़ता है वहाँ ऑक्सीकरण होता है, यहाँ पे ऑक्सीकरण हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑक्सीकरण हो जाएगा। तो इस और इसमें जो होगा, इसमें देखिए ऑक्सीजन का जुड़ेगा तो ऑक्सीकरण होता है, ऑक्सीजन हटता तो अपचयन होता का, तो कॉपर ऑक्साइड से ऑक्सीजन हट जा रहा है तभी तो ये कॉपर बन रहा है, तो अपचयन किसका हो रहा है, कॉपर ऑक्साइड का कॉपर में हो जा रहा है। तो अपचयन अभिकारक कौन होगा, तो अभिकारक पूछे तो हमेशा क्या होगा, कॉपर ऑक्साइड का अपचयन होकर क्या बन रहा है, कॉपर बन, बन रहा है। तो अभिकारक कौन सा होगा अपचयन, तो कॉपर ऑक्साइड ही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि जब बिजली प्रवाहित करने से एक पदार्थ का नए पदार्थों में अपघटन किया जाता है तो इनमें से कौन सी रासायनिक अभिक्रिया होती है। जब बिजली प्रवाहित करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलाइटिक अपघटन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलाइटिक अपघटन बोलते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा, देखिए उसमें है तो उष्मा देना पड़ेगा, अपघटन है तो हीट देना पड़ता है, फोटो है फोटोलिटिक अपघटन, और देखिए फोटो में क्या होता है, ये प्रकाश से संबंधित होता है, इसमें बिजली प्रवाहित किया जाता है तो क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइटिक होता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा क्रिया अधिक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। तो अभी तो एक वाला क्वेश्चन आप देखे ही हैं, कौन सा होता है, जल में क्या मिलाते हैं, तेजाब यानी सल्फ्यूरिक अम्ल मिलाते हैं तो अधिक ऊष्माक्षेपी हो जाता है। अगला क्वेश्चन है कि ऑक्सीकरण अभिक्रिया में जो गर्मी और प्रकाश पैदा करती है वह है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया में जो गर्मी और प्रकाश पैदा करती है, तो जिसमें से हीट निकलता है और प्रकाश भी निकलता है वो कौन सी अभिक्रिया हो जाएगी। अभी मत कर देखिए हीट भर जब निकलता तो ऊष्माक्षेपी होता है, इसमें कह दिया प्रकाश भी है, तो प्रकाश और हीट इसके पहले भी क्वेश्चन ये आप पढ़ चुके हैं, तो उसमें होता है दहन अभिक्रिया होता है। क्या होता है, दहन। दहन में हीट के साथ साथ क्या होता है, लाइट भी होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया वह अभिक्रिया होती है जिसमें क्या होता है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया वह अभिक्रिया होता है जिसमें क्या होता है, ऊष्मा निकलता है। क्या होता है, ऊष्मा निकलता है।
अगला क्वेश्चन है कि अभिकारकों को विभाजित करने के लिए अभिक्रिया में ऊर्जा की आवश्यकता होती है, तो किसमें होती है? अभी पढ़े, इसके पहले वाले वीडियो में बताए थे, अपघटन में हमेशा क्या होती है, ऊर्जा देने की आवश्यक, ऊर्जा देते हैं, ठीक है, तभी उसमें अपघटन होता है, ठीक है, यानी वियोजित होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? आपका बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये पढ़ ही चुके हैं, क्या होता है, प्रतिवर्ती अभिक्रिया होता है, ये सही है। कैल्शियम कार्बोनेट में ये दिया, अब इसमें आपको ये देखिए अभी इसको कैल्शियम कार्बोनेट वाला पढ़े हैं, ठीक है, उसमें क्या रहता था, सनलाइट रहता था, क्या रहता था, सनलाइट रहता था। यहाँ इलेक्ट्रिसिटी दे दिया तो यहीं क्या दिया, गलत, यहाँ सनलाइट होना चाहिए, ठीक है, क्या होना चाहिए, सनलाइट होता तो सही हो जाता। तो पहला सही होगा, दूसरा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, यानी ये क्या है, सत्य है, बी क्या है, असत्य है, ठीक है। तो इसमें कौन सा हो जाएगा, बी वाला सही हो जाएगा, कौन सा होगा, बी वाला सही हो जाएगा, यानी केवल ए सत्य है। तो इस देखिए क्वेश्चन रिपीट कर रहा है, बस थोड़ा कभी कभी घुमा देता है, तो आपको ध्यान रखना है कि अमोनी एन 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 टू और H two N H three जरूर बनाता है, ये भी इसका रिवर्स भी होता है, लेकिन यहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट में सनलाइट होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि एक सूखे टेस्ट ट्यूब में लेड नाइट्रेट के क्रिस्टल को तेज गर्म करने पर क्या होगा? तो तेज गर्म करने पर क्या होगा, चलिए बताइए क्या होगा। एक भूरे रंग का अवशेष छोड़ जाता है, क्या होता है, एक भूरे रंग का अवशेष छोड़ जाता है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका, भाई देखिए कह रहा है लेड नाइट्रेट, लेड नाइट्रेट में जब पढ़ें तो, तो उसमें क्या बनाता है, लेड आयोडाइड बनाता है और एन ओ टू और ओ टू बनाता है। तो उसमें बताए थे कि देखिए इसका शुरू से अगर वीडियो देखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा, वो आपको वहाँ ये सब क्वेश्चन पहले पढ़ें। एक भूरे रंग का अवशेष छोड़ जाता है, ठीक है, क्या होता है, एक भूरे रंग का अवशेष छोड़ जाता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। आपको इसमें बताना है कि कौन सा कथन सत्य है। तो चलिए बताइए कौन सा सत्य है, ठीक है। तो कह रहा है उत्क्रमणीय अभिक्रिया, जब वसा और तेल का ऑक्सीकरण होता है तो उनमें उत्क्रमणीय अभिक्रिया होती है, उनकी गंध और स्वाद बदल जाते हैं। भाई तो उत्क्रमणीय अभिक्रिया नहीं होता, क्या होता उसमें, उत्क्रमणीय अभिक्रिया नहीं होता, यानी पहला वाला गलत हो जाएगा। पहला वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। पहला वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो पहला वाला अगर गलत है तो देखिए पहला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, सत्य दिया है, दोनों सत्य है, ये भी नहीं होगा, ये दोनों असत्य हैं। देखिए पहला वाला सत्य है, बी वाला देखिए बी वाला देखना पड़ेगा। कह रहा है यदि किसी अभिक्रियाशील में धातु के पृष्ठ पर हवा, पानी या उसके आसपास अन्य पदार्थ प्रभाव पड़ता है तो उसे संक्षारित होने कहा जाता है, इस प्रभाव को संक्षारण कहा जाता है, बिल्कुल कहा जाता है इसी को संक्षारण। तो बी वाला सही है, ये बी असत्य दिया, यानी कि केवल केवल क्या हो, बी सत्य हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका, ए वाला सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है आपका कि रासायनिक अभिक्रिया जिसमें गर्मी उत्पन्न होती है उसे एक कहा जाता है। तो जिसमें गर्मी, अब देखिए इसमें उस आपका लाइट नहीं कहा है, प्रकाश नहीं कहा है, तो गर्मी उत्पन्न होती है तो उसमें हम क्या कह सकते हैं, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? ये वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा इसका? ये वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दी गई अभिक्रियाओं में से कौन सा संयोजन अभिक्रियाओं के विपरीत होता है? संयोजन के विपरीत क्या होता है? वियोजन होता है। क्या होता है? संयोजन के विपरीत क्या होता है? वियोजन होता है, जिसको हम लोग अपघटन भी कहा जाता है। किस क्या कहा जाता है इसको? अपघटन भी कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक समीकरण संतुलित है? तो संतुलित देखिए पहला नहीं, एच टू ओ टू, इधर एच टू दो हो रहा है लेकिन ऑक्सीजन अकेला है, यहाँ पर ऑक्सीजन दो है, पहला तो नहीं है। सोडियम अकेला है, ठीक है। अब इधर देखिए एच टू दो है, इधर हाइड्रोजन तीन है, इधर हाइड्रोजन दो ही है, ये भी नहीं है। एम जी ओ टू, यहाँ पर देखिए ओ टू दो है, यहाँ पर ये है, ये भी नहीं है, ये तो बैलेंस दिख रहा है। अब तीन नहीं है तो एक तो होगा। मैग्नीशियम दो, मैग्नीशियम दो, ऑक्सीजन दो, ऑक्सीजन दो, तो यहीं आपका बैलेंस कौन सा हो जाएगा? डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? आपको बताना है इसमें से कौन सा कथन सत्य है। तो देखिए कह रहा है एक संतुलित रासायनिक समीकरण में अभिकारकों और उत्पाद उत्पादों में सभी तत्वों की परमाणु की संख्या क्या होती है? समान होती है। जितना अभिकारक में परमाणु होंगे उतने ही उत्पाद में होंगे, ये क्या है? बिल्कुल सही है। वो क्या होगा? संतुलित होगा। असंतुलित रासायनिक समीकरण में अभिकारकों और उत्पादों में एक या अधिक अवयव वाले परमाणु की संख्या असमान होती है। भाई इधर जितना तत्व हो उतना तत्व इधर ना रहे, ठीक है, तभी तो असंतुलित समीकरण कहलाता है। वहीं इसमें कहा गया है यानी दोनों बात बिल्कुल सही है, तो दोनों सत्य है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? ए वाला सही हो जाए। दोनों इसमें कौन सा हो जाएगा? ए वाला सही हो जाएगा कि दोनों क्या हैं? सत्य हैं। अगला क्वेश्चन है कि उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं जिसमें दो यौगिक आयनों का आदान प्रदान होता है? आयनों का आदान प्रदान किसमें होता है? द्विविस्थापन या दोहरा विस्थापन में होता है। तो कौन सा होगा इसका? डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अवक्षेपण अभिक्रिया, आपको शुरू से पढ़ाते चले आए हैं कि अवक्षेपण अभिक्रिया में किसको बोला जाता है? अवक्षेपण अभिक्रिया किसको बोला जाता है? दोहरा विस्थापन अभिक्रिया को बोला जाता है। ठीक है, अब देखिए अब उसमें बताएं हैं दोनों क्या होना चाहिए, आयनिक यौगिक होना। जैसे जैसे इसमें लेड भर लिखा हुआ है तो लेड यौगिक नहीं होता, तो पहली बात ये ऑप्शन वैसे नहीं हो जाएगा। ठीक है, अब जो बनता है वो जैसे मीथेन है और ऑक्सीजन है, मीथेन है C H four, oxygen oxygen है तो ओ टू, ये भी नहीं होगा। ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट इधर अकेला, ये भी नहीं होगा, एक ही ऑप्शन बच रहा है, ये हो जाएगा। भाई देखिए लेड अकेला होता है, किसी प्रकार का यौगिक होगा, मीथेन है और इधर ऑक्सीजन, ऑक्सीजन ओ टू होता है, ये यौगिक नहीं होता। इसमें सिंगल है तो ये भी नहीं होगा, तो तीन नहीं होगा तो एक होगा। इस तरह का रिएक्शन आप तो पढ़ ही चुके हैं।
अगला क्वेश्चन है कि वनस्पति पदार्थों की खाद में अपघटन अभिक्रिया का एक उदाहरण है। तो अपघटन अभिक्रिया का एक उदाहरण है, चलिए बताइए कौन सा हो जाएगा इसका? ऊष्माक्षेपी, ठीक है, कौन सा हो जाएगा? ऊष्माक्षेपी, जहाँ पर अपघटन होता है, ठीक है, वनस्पति पदार्थों के खाद में अपघटन की अभिक्रिया का उदाहरण क्या होता है? ऊष्माक्षेपी होता है। क्या होता है? ऊष्माक्षेपी होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? ए वाला सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? देखिए वनस्पति पदार्थों की खाद में इसमें क्या होता है? ऊष्मा निकलता है, इसलिए उसमें क्या होगा? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होता है। अगला है कि निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया में अवक्षेप तैयार होता है? तो दोहरा विस्थापन में होता है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गर्म करने पर कैल्शियम कार्बोनेट का कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में अपघटन का एक उदाहरण है। तो गर्म करने पर कही दिया है, तो गर्म करने पर यहाँ पर क्या होगा भाई? विद्युत अपघटन में विद्युत देना पड़ेगा, ठीक है। ऊष्माक्षेपी इसमें ऊष्मा निकलता है, ठीक है। गर्म करने पर इतना ऊष्मा देना पर, जहाँ पर ऊष्मा देना होता है वहाँ तापीय अपघटन होता है, प्रकाश की बात नहीं करेगा, ठीक है। तो कौन सा होगा इसका? बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अवक्षेपण अभिक्रिया उत्पादित करता है। तो ये भी शुरू से आप पढ़ते आए हैं, ये क्या होता है? अघुलनशील होता है। क्या होता है? अघुलनशील लवण होता है और ठोस नेचर का होता है। या अगर पहला पार्ट से देखेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक निर्धारित करता है कि रासायनिक अभिक्रिया नहीं हुई है। ध्यान दीजिए, इसमें पूछा है नहीं हुई है, तो अगर आकार में परिवर्तन नहीं हुआ है, ठीक है, निर्धारित करता है, अगर आकार में परिवर्तन नहीं हुआ तो हम कहेंगे रासायनिक ये रासायनिक अभिक्रिया नहीं हुई। बाकी रंग में परिवर्तन इससे कोई मतलब नहीं है। तो क्या होगा, अभिक्रिया नहीं हुई यानी आकार में परिवर्तन नहीं हुआ है तो कहेंगे हम रासायनिक अभिक्रिया नहीं हुई है। अब देखिए यहाँ पर ऑक्सीकरण पूछ लिया है, ठीक है, ऑक्सीकरण के बारे में पहले बता दिए हैं, ठीक है। ऑक्सीकरण में क्या होगा, ऑक्सीकरण में ऑक्सीजन जुड़ेगा और हाइड्रोजन क्या होगा, हटेगा। अब देखिए कह रहा रासायनिक अभिक्रिया के दौरान पदार्थ का हाइड्रोजन ग्रहण करना, हाइड्रोजन ग्रहण नहीं करता, हाइड्रोजन हटता है, ठीक है। रासायनिक अभिक्रिया के दौरान पदार्थ का ऑक्सीजन ग्रहण करना, ऑक्सीजन जुड़ता है या ग्रहण करता है, एक ही बात है, यानी बी वाला क्या होगा, सही हो जाएगा। अब जब सही मिल गया तो आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है। बाकी ऑक्सीकरण अपचयन वाला वीडियो जरूर देख लीजिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जरूर आता है। अगला और लास्ट क्वेश्चन है कि इनमें से ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कौन है, यानी कौन से ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, किसमें से ऊष्मा निकलता है, ठीक है। तो चलिए बताइए ऊष्माक्षेपी कौन से अभिक्रिया हो जाएगा, ठीक है। तो बिना बुझे चूने के साथ पानी की अभिक्रिया क्या होता है, ऊष्माक्षेपी। आपको पहले बताया कैल्शियम ऑक्साइड जब एच टू ओ के साथ क्रिया करता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है और यहाँ से बहुत मात्रा में ऊष्मा निकलती है, तो इसमें क्या बोलते हैं, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया बोलते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका, डी वाला सही हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से आपका इक्कीस चैप्टर, एक से लेकर इक्कीस चैप्टर कंप्लीट हो गए। अब इसका सिर्फ विविध भर बाकी है, थोड़ा थोड़ा करके पचास पचास क्वेश्चन जल्द उसको भी ख़त्म कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।